इस video में मैं आपको बताऊंगा फ्रेंड्स कि आप अपनी फेसबुक की पुरानी आईडी को कैसे डिलीट कर सकते हैं या फिर फेसबुक की पुरानी आईडी को आप कैसे हटा सकते हैं और वहां पर अपनी अगर नई आईडी आप लगाना चाहते हैं तो वहां पर कैसे ऐड कर सकते हैं, वही इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। सो इस video को आप ध्यान से देखते रहिए। सो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सो यहाँ देखिए बेसिकली अपने मोबाइल पर हैं और यहाँ पर देखिए हमने अपनी फेसबुक की आईडी को हम चेंज करने वाले हैं। इसके लिए देखिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल पर आइए और यहाँ पर अपने फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। और जैसे देखिए आप अपने फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करेंगे सो देखिए आपके सामने इस तरीके से आएगा और ऊपर देखिए थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, आप वहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो यहीं पर देखिए आपको एक सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा, आप वहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने देखिए यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन आएगा, आप वहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पर देख सकते हैं अकाउंट सेंटर लिखा होगा, पर्सनल डिटेल पर क्लिक करके अपने पर्सनल डिटेल को ओपन करेंगे। नीचे स्क्रॉल करते हुए आएंगे, यही देखिए पर्सनल डिटेल पर आप क्लिक करेंगे। फिर इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर कंटेंट इन्फो पर क्लिक करेंगे तो यहीं पर देख सकते हैं आपकी जो ईमेल होगी और आपका जो मोबाइल नंबर होगा वो आपको शो होगा, आपको दिखाई दिया जाएगा। आप अगर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर भी चेंज करना चाहते हैं और अगर अपना ईमेल एड्रेस भी चेंज करना चाहते हैं, इसके हटाकर दूसरा लगाना चाहते हैं, तो इसलिए देखिए यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा ऐड न्यू कॉन्टेंट का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। और फिर देखिए यहाँ पर अगर आप मोबाइल नंबर ऐड करेंगे तो यहाँ पर ऐड मोबाइल पर क्लिक करेंगे, वरना ईमेल एड्रेस पर क्लिक करेंगे। तो हमें ईमेल ऐड करनी है, हम ईमेल एड्रेस पर क्लिक करते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल एड्रेस डालने का ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पर अपना एक ईमेल एड्रेस आपको टाइप कर लेना है, डाल देना है। और ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पर वो ईमेल एड्रेस डालना है कि आपने उस ईमेल को कभी भी फेसबुक पर पहले यूज़ ना किया हो, इस बात को आपका ध्यान रखना होगा। ध्यान रखिए जैसे ही आप यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस डाल देंगे, नीचे देखिए आपको टिक करने का ऑप्शन आएगा। अगर आपने अपने इंस्टाग्राम को भी लिंक किया होगा तो इंस्टाग्राम नीचे शो करेगा, अगर आपने नहीं लिंक किया होगा तो नहीं शो करेगा। आपको ईमेल यहाँ सिर्फ अपने फेसबुक पर ऐड करनी है तो ईमेल ही अपना फेसबुक ही आप सेलेक्ट करेंगे। नीचे नेक्स्ट पर देखिए आप क्लिक करेंगे और जैसे देखिए नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, जो यहाँ पर आपने ईमेल एड्रेस को ऐड किया है उस पर एक कोड आएगा, सो वो यहाँ पर आपको कोड डाल देना है। आपने जो वहाँ पर जीमेल डाली होगी उसी पर एक कोड जाएगा और वहाँ पर अपने जीमेल ऐप पर जाकर आप यहाँ पर जीमेल को ये इस पर क्लिक करके आप अपना ये अपना कोड निकालेंगे और डाल लेंगे। तो यहाँ पर नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे और जैसे देखिए आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, अभी देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो देखिए यहाँ पर लिखा है एडेड your email address, तो हमारा ये ईमेल एड्रेस यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब चलिए हम बैक करके आपको दिखा देते हैं। सो यहाँ पर देखिए हम चलिए इसे कट कर देते हैं और कट करने के बाद देख सकते हैं अब हमारा यहाँ पर दो जीमेल आईडी यहाँ पर ऐड हो चुका है और हमारा एक मोबाइल नंबर है। और हम जिस किसी भी जीमेल आईडी को डिलीट करना चाहते हैं सिंपली क्या करेंगे, देखिए उसके ऊपर हम यहाँ पर प्रेस करेंगे, नीचे देखिए जीमेल एड्रेस पर क्लिक करेंगे डिलीट पर, तो डिलीट पर क्लिक करेंगे, दोबारा आपको डिलीट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना जो पासवर्ड है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। ध्यान रखिए अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे और अपना पासवर्ड जो है फॉरगेट कर लेंगे, फिर कंटिन्यू पर क्लिक करके आप डिलीट करेंगे। ध्यान रखिए जैसे ही यहाँ पर आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऑप्शन आएगा, आपको ओके करना है और यहाँ से आप क्लिक करके आप अपने डिलीट कर देंगे। सो आपकी जो ईमेल एड्रेस है वो यहाँ से डिलीट हो जाएगी और जो नई आपने ऐड की वो वहाँ पर ऐड हो जाएगी। चलिए यहाँ पर हम डिलीट नहीं करना चाहते हैं, हम आपको समझा रहे थे, इस तरीके से आप यहाँ पर डिलीट कर पाएंगे। सो I hope आपको ये छोटा सा video था, video पसंद आया होगा। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिए, video कैसा लगा आप हमारे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपका यहाँ तक video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।